सीपीएस सुंदर सिंह ठाकुर ने कहा कि भाजपा ठगों की सरकार रही है, जिसे जनता ने आज सत्ता से बाहर कर दिया और जयराम ठाकुर सत्ता में न रह रहने पर छटपटा रहे हैं। उन्होंने कहा कि कुल्लू में जो रैली जयराम ठाकुर ने निकाली वह जन आक्रोश था या अपनी हार को ना पचा पाना। अभी तो बजट भी पेश नहीं हो पाया तो आक्रोश किस बात का। जिस सरकार ने अपने कार्यालय में चार वर्ष तक कोई संस्थान नहीं खोले, पहले ऐसे मुख्यमंत्री पहली बार जयराम के रूप में आए जिन पर अफसरशाही हावी रही। पूर्व सरकार तंबू लगाकर पैसे की बर्बादी की और आखिरी छह महीने में बिना बजट व बिना प्रोविजन के धड़ाधड़ संस्थान खोले। उन्होंने कहा।
पूर्व मुख्यमंत्री ठाकुर जयराम जी जनमत को स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं कि उन्हें जनता ने हेलीकॉप्टर से उतारकर चौक पे पहुँचा दिया है। अब बेहतर ये होता कि वो पूर्व में अपने सरकार के दौरान जो अव्यवस्थाएँ रही है या जितने कमज़ोर वो मुख्यमंत्री रहे हैं और आज कम से कम हमारे जो है सभ्य मुख्यमंत्री जो कि आम परिवार से निकले हुए हैं ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू जी, जिन्होंने कि आ, कहा है साफ तौर पे कि हम सत्ता में जो मात्र सत्ता के लिए नहीं व्यवस्था परिवर्तन के लिए आए हैं और उन्होंने अभी पहला बजट भी पेश नहीं किया और ख़ास तौर पे उन्होंने कुल्लू को जो है आक्रोश के लिए चुना, जिस कुल्लू में आक्रोश किस बात का वो कर रहे हैं वो इस करके कि कुल्लू में आज भूतनाथ पुल और सब्जी मंडी भुंतर के पुल का काम हम शुरू कर रहे हैं। इस करके कि कुल्लू में आज अस्पताल में पहले से बेहतर व्यवस्था हमने अल्ट्रासाउंड भी शुरू कर दिया अंदर और वो हमारे सीएमओ ओपीडी संभाल रहे हैं, तो इस करके उनको आक्रोश कुल्लू में है। इस करके आक्रोश कुल्लू में है कि आज मुझे मेरे सीपीएस बन, बनने के बाद जो मुझे पावर, टूरिज्म, फॉरेस्ट और ट्रांसपोर्ट का जो जिम्मेवारी मुख्यमंत्री जी ने अपने साथ दी है और पूरा मुझे फ्री हैंड दे रखा है। आज हमने पर्यटन के लिए ढालपुर में पैराग्लाइडिंग का हमने पास कर दिया है। उसके साथ में अखाड़ा बाज़ार से लेकर पिरडी तक जो है रिवर राफ्टिंग पास होगा। आज बिजली महादेव के लिए सड़क चौड़ा करने का काम शुरू कर दिया है और अगले दो महीने में जो ये पिछले सालों में कहते थे बिजली महादेव रोपवे, उसको हमने अगले दो महीनों में सड़क जो है सड़क को चौड़ा करके और बिजली महादेव रोपवे का काम शुरू करना है, उसको लेकर आक्रोश है। बिजली महादेव हमने पानी पहुंचा दिया। आज हमने रूपी की घाटी के कई क्षेत्रों में सड़कें पहुंचा दी, पानी पहुंचा दिया, जिसका धरातल पे इस साल आपको नजर आएगा। मेरी विधानसभा में कहीं भी पानी की कमी इस साल नहीं रहने वाली है।